Welcome guys. Guys आज का हमारा टॉपिक Emphatic pronoun है। गाइस Emphatic pronoun के साथ साथ मैं आपको यहाँ पे Emphatic pronoun और Reflexive pronoun में क्या डिफरेंस होता है उसके बारे में भी बताएंगे। गाइस किसी भी तरीके का कंफ्यूजन इस वीडियो को देखने के बाद आपको नहीं रह जाएगा। सबसे पहले Emphatic pronoun को समझेंगे, फिर बाद में हम डिफ्रेंसिएशन की तरफ मूव करेंगे। देखिए गाइस Emphatic pronoun हमारा क्या होता है। Emphatic pronouns are used for emphasis. Guys इनका यूज हम एम्फेसिस के लिए करते हैं। एम्फेसिस यानी कि जोर दे के कहना, दबाव दे के कहना। तो गाइस जब दबाव देने की बात होती है तो वहां पे एम्फेसिस आता है। तो गाइस ये Pronoun हमारा जोर देने के लिए यूज किया जाता है, यानी कि एम्फेसिस के लिए इसका यूज करते हैं। जैसे कि he will do it himself, वह इस काम को खुद कर लेगा, यानी कि वह इस काम को खुद करेगा। अब गाइस यहाँ पे जो ये हिमसेल्फ आया है ये हमारा Reflexive pronoun ना होके Emphatic pronoun होगा, क्योंकि गाइस इस सेंटेंस में एम्फेसाइज किया जा रहा है, यानी कि जोर देके कहा जा रहा है कि वह इस काम को खुद से करेगा। एक दो एग्जाम्पल और नीचे देखिए। He himself cooked up meal for dinner, उसने खुद से डिनर के लिए मील को बनाया है। जब भी सेंटेंस में जोर देके कहा जाएगा तो वहां भी जो himself, herself, ourself, self या सेल्फ लगा के जो भी आपका Pronoun आएगा तो वो हमेशा Emphatic pronoun होगा। अब गाइस इस सेंटेंस में कह रहा है they themselves will have to earn money, यानी कि उनको खुद से पैसे कमाने होंगे। अब गाइस यहाँ पे जो ये देमसेल्व्स आया है ये हमारा Emphatic pronoun आ जाएगा। एक और देखिए example, we will see it ourselves. अब गाइस यहाँ पे क्या गया कि हम इसको खुद से देख लेंगे, हम इसको खुद से देख लेंगे। तो यहाँ पे गाइस ये आवरसेल्व्स से कुछ और नहीं है, Emphatic pronoun है। तो गाइस अब जैसे कि Emphatic pronoun होता है वैसे ही हमारा Reflexive pronoun भी होता है। जो Reflexive pronoun है वही Emphatic pronoun भी हमारा है। जैसे कि एक लिस्ट देखिए, herself, themselves, itself, myself, ourselves, yourself. अब देखिए गाइस यहाँ पे Reflexive pronoun और Emphatic pronoun दोनों एक ही हैं। तो चलिए देखते हैं फिर इनमें क्या डिफरेंस होता है, हम कैसे इनको डिफ्रेंशिएट करेंगे अलग-अलग। अब चलिए मैं आपको Reflexive pronoun के बारे में पहले थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं। देखिए गाइस Reflexive pronoun जब ही आएगा जब एक्शन सब्जेक्ट पे रिफ्लेक्ट करेगा, यानी कि जो भी काम हो रहा होगा सेंटेंस में उसका रिफ्लेक्ट किस पे पड़ेगा, सब्जेक्ट पे पड़ेगा, तो वहां पे आपका Reflexive pronoun होगा, यानी कि एक्शन का इफेक्ट सीधे से सब्जेक्ट पे पड़ने वाला होगा।
जैसे कि रोहन हर्ट हिमसेल्फ, रोहन ने खुद को हर्ट कर लिया, यानी कि जो इफेक्ट हो रहा है एक्शन का वो खुद पे हो रहा है, रोहन पे ही हो रहा है। तो गाइस यहाँ पे जो ये Pronoun आया है हिमसेल्फ, ये यहाँ पे हमारा Reflexive pronoun होगा। ही लव्स हिमसेल्फ, वह खुद को ही प्यार करता है। तो गाइस एक्शन का इफेक्ट सब्जेक्ट पे सीधे से यहाँ पे पड़ रहा है। You should be ashamed of yourself, तुम्हें खुद पे सेम आनी चाहिए, तुम्हें खुद पे शर्म आनी चाहिए। We walked home by ourself, हम खुद से घर चले जाएंगे। गाइस जाने की बात हो रही है और कहा जा रहा है कि हम खुद से चले जाएंगे। तो गाइस एक्शन का इफेक्ट किस पे पड़ रहा है, वी पे पड़ रहा है, यानी कि सब्जेक्ट पे पड़ रहा है। तो यहाँ पे ये गाइस हमारा कौन सा Pronoun हो गया, Reflexive pronoun हो गया। तो गाइस अब सीधे से डिफरेंस में हम ये कह सकते हैं कि जब एक्शन का इफेक्ट हमारा सब्जेक्ट पे पड़ेगा तो वहां पे हमारा Reflexive pronoun हो जाएगा। और गाइस जब एम्फेसिस करने की बात होगी सेंटेंस में, जोर दे के कहा जाएगा, तो वहां पे हमारा Emphatic pronoun होगा। आई होप आपकी समझ में आ गया होगा डिफरेंस दोनों में। तो गाइस अगर आप सिर्फ Pronoun देखेंगे हिमसेल्फ, इटसेल्फ, our सेल्फ, तो गाइस आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हैं। तो गाइस वहां पे आपको सेंटेंस की टोन समझनी होगी, किस वे में बात हो रही है उसको आपको समझना है, तभी आप गाइस एम्फेटिक और Reflexive में डिफरेंस कर पाएंगे। तो गाइस आज के इस छोटे से video में बस इतना ही था। गाइस आपकी video समझ में आ गई होगी। अगर किसी तरीके का डाउट है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। Video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। Thanks for watching this video.